डियर स्टूडेंट्स, करते हैं next question. A wire carrying current I has the shape as shown in the adjoining figure. Uh, linear parts are very long and parallel to x-axis, while semicircular portion of radius r is lying in YZ plane. Magnetic field at O is. तो आपके पास ना ये डायग्राम दिया हुआ है, आपको यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करनी है पॉइंट ओ पे। तो हम इसको ना तीन पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं वायर को। एक तो ये सेमी इनफाइनाइट वायर, ये सेमी इनफाइनाइट वायर और ये सेमी सर्कुलर वायर। तो इसको वन, इसको टू और इसको थ्री मैंने नाम दे दिया। सेम आई करंट जा रहा है इन तीनों पार्ट्स में। तो मैं क्या करता हूँ, इन सभी पार्ट्स की मैग्नेटिक फील्ड निकालूंगा, इंडिविजुअल मैग्नेटिक फील्ड, और सभी पार्ट्स की मैग्नेटिक फील्ड निकाल के उनका वेक्टर सम कर दूंगा। तो फर्स्ट पार्ट की बात करूँ, फर्स्ट पार्ट क्या है मेरा, सेमी इनफाइनाइट वायर है। तो ये पॉइंट कहाँ पे मैं आपको बताता हूँ। देखो ये एक्स एक्सिस है, ये वाई है और ऊपर जेड है। तो अगर आपका, अ, ऐसा डायग्राम है आपका, ये वायर ऐसे रख लेता हूँ मैं इसको, करंट इस तरफ आ रहा है तो मैं इसको यूं रख लेता हूँ, तो करंट पीछे से आ रहा है ऐसे, ठीक है। फिर ये ऐसा लूप है ऐसे, और यहाँ पे पॉइंट इसके बिल्कुल यहाँ पे आपको मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करनी है। तो ये वायर ऐसे आ रही है, करंट ऐसे जा रहा है, फिर ऐसे सेमी सर्कुलर वायर है, फिर ऐसे बाहर जा रहा है करंट, ठीक है ना। So this is the way. तो आपको यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करनी है। अब ये वायर जो है ये सेमी, अ, सेमी इनफाइनाइट वायर है। कैसी वायर है? सेमी इनफाइनाइट, क्योंकि इधर से तो फाइनाइट है, यहाँ से शुरू हो रही है और वहां से इन्फिनिटी तक जा रही है। अगर इनफाइनाइट वायर होती तो इनफाइनाइट वायर की, अ, जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वहां से आर डिस्टेंस दूर, mu naught I by two pi R, ठीक है ना। क्योंकि सेमी इनफाइनाइट है तो आधा इसका पार्ट कट कर दिया। यहाँ पे देखो आप स्क्रीन पे, इनफाइनाइट वायर होती, इनफाइनाइट वायर होती तो मैग्नेटिक फील्ड होती mu naught I by, uh, four two pi R, ठीक है। अब आप अगर नीचे वाला पार्ट हटा दो तो आपने आधा पार्ट हटा दिया तो मैग्नेटिक फील्ड भी आधी हो जाएगी, तो mu naught I upon four pi R हो जाएगी। तो इस वाले पार्ट की जो मैग्नेटिक फील्ड होगी इस पॉइंट पे वो होगी mu naught I by four pi R. अब बात करते हैं डायरेक्शन की। करंट आ रहा है ऐसे अंदर की तरफ, करंट ऐसे अंदर की तरफ आ रहा है और पॉइंट हमारा यहाँ है, यानी कि वायर की राइट साइड पे है पॉइंट। तो करंट अंदर की तरफ आ रहा है, तो राइट हैंड, राइट हैंड से हमने इसको पकड़ना है सच दैट हमारा जो थंब है, जो थंब है, जो हमारा राइट हैंड का थंब है वो करंट की डायरेक्शन में पॉइंट होना चाहिए। तो आप देख सकते हो अगर मेरा थंब, राइट हैंड का थंब इधर अंदर की तरफ पॉइंट कर रहा है तो इस वायर के राइट साइड पे मैग्नेटिक फील्ड ऐसे नीचे होगी, फिर इधर ऊपर आएगी, फिर नीचे ऐसे होगी, इस, इस सेंस में होगी, इस सेंस में, ठीक है ना, राइट हैंड थंब रूल से। तो इस पॉइंट पे वायर के इस किसी भी पॉइंट पे जो इसके राइट में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे नीचे होंगी, फिर ऊपर जाएंगी, फिर नीचे होंगी। तो इधर कोई भी जो पॉइंट होगा वहां मैग्नेटिक फील्ड की direction vertically down, vertically down मतलब स्क्रीन पे देखो आप, ये ऊपर जेड है, नीचे आएगा माइनस जेड, तो मैंने इसलिए माइनस के कैप लिख दिया पे, समझ में आया। अब ऐसे ही देखो बी थ्री, ये थर्ड वाला पार्ट, इसका भी सेम मैग्नीट्यूड होगा mu naught I by four pi R. Direction इसकी देख लेते हैं, इधर है ये पार्ट, ठीक है ना, इधर है, करंट बाहर की तरफ है, ओके।
अब जो पॉइंट है पी पॉइंट वो इसके इधर है, तो मैंने राइट हैंड के थंब को, ये मेरा थंब है राइट हैंड का, करंट की डायरेक्शन में, तो मैग्नेटिक फील्ड इस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नीचे की तरफ ऐसे आएँगी, देखो ये पैटर्न रहेगा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का, ठीक है। तो ऐसे यहाँ नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर, तो इस वायर के लेफ्ट साइड पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नीचे की तरफ, उसके लिए भी नीचे आ रहा था, इसके लिए भी नीचे आ रहा है, तो माइनस के कैप, नीचे का मतलब वर्टिकली डाउन, जेड ऊपर, ये नीचे, तो माइनस के कैप। अब करते हैं सेकंड वाले पोर्शन की बात। सेकंड वाला पोर्शन जो है मेरा वो ये है, सेमी सर्कुलर वायर है, सेमी सर्कुलर, ठीक है ना। पूरा सर्कल होता है तो सर्कल के सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड होती है mu naught I by two R, ये उसका आधा है तो mu naught I by four R हो जाएगा, तो मैग्नीट्यूड हो गया आपका mu naught I by four R. और अब डायरेक्शन देखनी है मैग्नेटिक फील्ड की, ऐसे बन रहा है रूप। राइट हैंड की फिंगर्स को कर्ल करो करंट की डायरेक्शन में, तो करंट की डायरेक्शन में फिंगर्स को कर्ल करता हूं तो थंब अंदर की तरफ पॉइंट करता है, अंदर की तरफ मतलब ऐसे उधर, तो ये बाहर की तरफ है एक्स, अंदर की तरफ होगा माइनस एक्स, तो इसलिए यहां लिखा है मैंने माइनस आई कैप। आई बात समझ में? तो डायरेक्शंस में कंफ्यूज नहीं होना है। इधर आपका हो जाएगा स्क्रीन में देखो माइनस वाई, इधर प्लस वाई, ऊपर प्लस जेड, नीचे माइनस जेड, अंदर माइनस एक्स, बाहर प्लस एक्स, ठीक है ना। ये डायरेक्शंस है सारी। तो हमने क्या करना है, इनका वेक्टर सम कर देना है, तो सब तीनों का वेक्टर सम कर देना है, वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देता हूं मैं तीनों की। अब ये mu naught I by four pi R, mu naught I by four pi R, same direction same चीज, तो इसको टू टाइम्स कर देता हूं, तो यहां लिख दिया टू, एक मिनट, यहां लिख दिया मैंने टू, है ना, टू से मल्टीप्लाई कर दिया, और जो ये वाला है बी टू, ये बी टू मैंने यहां लिख दिया। अब इधर कॉमन क्या आ रहा है, mu naught I by four pi R बाहर ले लिया मैंने माइनस के साइन के साथ, क्योंकि माइनस इधर भी है माइनस इधर भी है, तो mu naught I by four pi R बाहर ले लिया। क्या बचेगा इधर, two K cap, two K cap यहाँ बचेगा, और यहाँ पे क्या बचेगा, पाई तो है नहीं यहाँ पे, इधर पाई तो है नहीं, तो यहाँ न्यूमरेटर में आ जाएगा पाई, और आई कैप है यहाँ पे तो आई कैप यहाँ पे आ जाएगा। आप इसको इससे मल्टीप्लाई करो तो ये बन जाएगा, और इसको इससे मल्टीप्लाई करो तो ये बन जाएगा, चेक कर सकते हो। So this will be the answer to this question. Thank you for watching.